ओम नमः शिवाय। आज सुबह सुबह मेरे पास क्वेरी आई कि गुरुदेव कोई ऐसा मंत्र बताइए जिससे कि लॉटरी लगना और आकस्मिक धन लाभ होना पॉसिबल हो जाए। कुछ ऐसा बताइए जिससे कि माँ भगवती को प्रसन्न किया जा सके, ताकि वो आपके हित में काम करे। तो अगर आप गैम्बलिंग करते हैं और लॉटरी खेलते हैं या फिर किसी भी तरह का लक ऑफ चांस में ऐसा कोई गेम हो जिसमें कि आपको भाग्य का सहारा लेना पड़े, जहां पर कि आपका भाग्य स्ट्रांग करना हो और आपके देवी देवताओं का आपको सहारा चाहिए कि वो आपकी इसमें मदद करें, तो अपने भाग्य को चमकाने के लिए, धन संपदा पाने के लिए और अपने रोगों का, अपने दारिद्र्य का विनाश करने के लिए आप इस स्तोत्र को पढ़ सकते हैं। इस स्तोत्र की रचना भगवान इंद्र ने की थी और ये कहा था अगर कोई एक बार इस स्तोत्र को पढ़ता है तो उसके जितने भी पाप हैं उनका विनाश हो जाएगा। अगर कोई इसको दिन के दो काल में पढ़ता है तो उसे धन संपदा मिलेगी। अगर कोई त्रिकाल संध्या इसका पूजा करेगा तो उसको महाशत्रु जो भी होगा उसका उसका विनाश हो जाएगा। तो ये अगर आप एक बार भी पढ़ते हैं तो भी इसमें आपको असर दिखेगा, लेकिन हर एक का आपको बता रखा है किस तरीके से आपको पढ़ना है। अगर आपको धन संपदा चाहिए तो इसको सुबह शाम पढ़ें। इसकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और एक बार मैं आपको इसको पढ़ के दिखा दूं कि इसको किस तरह से पढ़ना होगा। शब्दों का ध्यान रखें और इसमें कोई भी त्रुटि ना करें। सबसे पहले भगवान गणेश को याद करें और आप कह सकते हैं श्री गणेशाय नमः या फिर कुछ भी उनका कोई भी मंत्र बोलें। इसके बाद आप शुरू कर सकते हैं। श्री गणेशाय नमः। नमस्ते तु महामाये श्री पीठे सुरपूजिते शंख चक्र गदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। नमस्ते गरुडारूढ़े कोलासुर भयंकरी सर्व पाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। सर्वज्ञ सर्ववरदे सर्वदुष्ट भयंकरी सर्व दुख हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी भुक्ति मुक्ति प्रदायिनी मंत्र मूर्ति सदा देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। आद्यंत रहित देवी आद्यशक्ति महेश्वरी योगजे योग संभूते महालक्ष्मी नमोस्तुते। स्थूल सूक्ष्म महारौद्रे महाशक्ति महोदरे महापाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। पद्मासनस्थे देवी प्रब्रह्म स्वरूपिणी परमेशी जगन्माता महालक्ष्मी नमोस्तुते। श्वेतांबर धरे देवी नानालंकार भूषिते जगत्स्थे जगन्माता महालक्ष्मी नमोस्तुते। महालक्ष्मी अष्टक स्तोत्रम। यह प, यह पठे भक्तिमान नरः सर्वसिद्धिम वाप्नोति राज्यं प्राप्नोति सर्वतः। एक काले पठे नित्यं महापाप विनाशिनं द्विकालं यः पठे नित्यं धनधान्य समन्वितः त्रिकालं यः पठे नित्यं महाशत्रु विनाशिनं महा महालक्ष्मी भवे नित्यं प्रसन्ना वरदा शुभा। इतीन्द्रकृत श्री महालक्ष्मी अष्टकस्त्व संपूर्णम।
इसको भक्ति भाव के साथ आपको पढ़ना होगा और आखिर में जब ये खत्म हो जाए तो आपको अपना जो मनोरथ है उसको स्पष्ट करना है कि मुझे लॉटरी जीतनी है, मुझे धन चाहिए, या फिर आपको कुछ नहीं चाहिए, सुख शांति चाहिए, तो आप ये भी कह सकते हैं। अगर किसी भी तरह की दिक्कत परेशानी आए तो मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।